हेलो डियर लर्नर्स, आइए डिस्कस करते हैं एक्सरसाइज फोर का लेक्चर थ्री। देखिए, पहला क्वेश्चन है हमारे सामने, she got out from the car and apologised, कि वो कार से बाहर निकली और उसने माफी मांगी। देखिए, get in a car, get out of a car, ठीक है, यहां पर हम इनकी जगह इनटू भी यूज कर सकते हैं। तो ये प्रेपोजिशंस हमें यूज करनी पड़ती हैं। जैसे कि हमने लास्ट लेक्चर में भी डिस्कस किया कि कार है, कैब है, एम्बुलेंस है, ऑटो है, टैक्सी है, ठीक है, हेलीकॉप्टर है, इनके साथ हम प्रेपोजिशन इन यूज करते हैं, इन अ कार, ठीक। तो उसी तरीके से हमें लिखना है get out of car, get in a car, get into a car या फिर get out of a car. तो जिन मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन के साथ हमने कल ये पढ़ा था उनके साथ हमें लिखना इन। अच्छा, मान लीजिए अगर बाइक हो तो get on to the bike, get off the bike. तो जिन मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन के साथ में हम, जिन मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन के साथ में हम ऑन प्रेपोजिशन यूज करते हैं, ठीक है, उनके साथ में हम उतरने के लिए ऑफ का यूज करते हैं। तो ये बस छोटी सी बात है, आसानी से सबको याद रह जाने वाली है, ऐसे तो कोई खास बात भी नहीं है कि याद नहीं रह पाएगी। तो अगर कोई पर्सन किसी कार में बैठता है तो उसके लिए हमें प्रेपोजिशन यूज करनी है in, get in the car, get into the car. उतरता है, बाहर निकलता है तो आउट ऑफ यूज करनी है, get out of the car, है ना। उसी तरीके से ऐसे मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन जिनके साथ हम ऑन यूज करते हैं, जैसे on a bus, on a train, on a plane, on a ship, on a bike, on a bicycle, on a horse, उनके साथ ऑन लिखते हैं। तो बाइक पर चढ़ना get on to the bike या गेट ऑन द बाइक। अच्छा, उतरना क्या हो जाएगा? ऑफ। ऑन का एंटोनिम होता है ना ऑफ, तो वहां पर हमें यूज करना है get off the bike, get off the horse, ठीक है, गेट ऑफ द बस, ऐसे यूज करना है। तो ये जो हमने लिखा ना she got out from the car, इसको हमें लिखना है she got out of the car, ये करेक्शन हो गया। तो मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन के साथ में इसके लिए हम कौन सी प्रेपोजिशन यूज करते हैं उतरने के लिए, वो हमें ध्यान रखनी है। गेट आउट ऑफ उनके साथ जिनके साथ इन यूज किया जाता है, और गेट ऑफ उनके साथ जिनके साथ ऑन यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, they went to the party by their friend's car. अब हमने पढ़ा था कि बाई का यूज हम जनरल मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन के साथ में करते हैं, by car, by auto, by bike, by backs, by bus, कुछ भी हो सकता है। तो बाई का यूज हम जनरल मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन के साथ में करते हैं, लेकिन अगर कोई स्पेसिफिक मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन हो तो उसके लिए हमने पढ़ा, देखो लास्ट क्लास में ही शायद डिस्कस किया था कि बाई का यूज हम करते हैं जनरल मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन के साथ में। इसको ऐसे मैं लिख देता हूं, बाकी लास्ट लेक्चर है, रेफरेंस के लिए आप उसे देखेंगे। मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन जो होते हैं हमारे, उनके साथ जो हम प्रेपोजिशंस यूज करते हैं, अगर मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन जनरल है और अगर स्पेसिफिक है, तो अगर मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन जनरल है तो हमने क्या पढ़ा था कि हम प्रेपोजिशन यूज करेंगे बाई। अगर मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन स्पेसिफिक है तो हम प्रेपोजिशन कौन सी यूज करेंगे, ऑन या फिर इन। कहाँ ऑन लिखेंगे, कहाँ इन लिखेंगे, क्यों लिखेंगे, वो हमने पिछली क्लास में डिस्कस कर लिया, वो सबको ध्यान में भी होगा, है ना। अब वो क्वेश्चन देखिए आप, they went to the party by their friends car. अब ये जो फ्रेंड्स कार हमने लिखा ये जनरल कार तो नहीं है, तो स्पेसिफिक मीन्स हो गया। तो अगर ये स्पेसिफिक हो गया तो इसके साथ में बाई प्रेपोजिशन गलत है, यहाँ पे लिखिए इन। तो ये ध्यान रखना है, स्पेसिफिक मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन जो होते हैं उनके साथ में हमें ऑन या इन का यूज करना पड़ता है, बाई का यूज जनरल के साथ में जिनके साथ कोई डिटर्मिनर ना लिखा हो, कोई डिस्क्रिप्टिव वर्ड ना लिखा हो, ठीक। अगला हमने लिखा some criminals simply don't care of being caught, कि कुछ क्रिमिनल्स होते हैं, कुछ अपराधी होते हैं, वो परवाह नहीं करते पकड़े जाने की, वो क्राइम करते हैं, उनको इस चीज़ का डर नहीं होता कि वो पकड़े जाएंगे, वो इस बात से नहीं डरते, पकड़े जाएंगे कोई बात नहीं, उनको पता है कि ठीक है पकड़े जाएंगे, थोड़े दिन पनिशमेंट होगी फिर वापस आ जाएंगे, तो वो उसकी परवाह नहीं करते। अब इस क्वेश्चन को हमें सही करना है, करेक्शन करना है इसमें। करेक्शन से पहले एक दो छोटी छोटी बातें जो मैं चाहता हूँ आप लोग समझें। जैसे कुछ केयर वर्ब के जो यूजेस होते हैं, केयर वर्ब के जो यूजेस होते हैं उनको समझिए। एक हमने यूज किया he will care for the family, ठीक है, he does not care about the family, इसको भी कुछ ऐसे ही लिख देते हैं, ठीक है, he doesn't care for the family. अब ये जो दो हमने फ्रेजेस यूज किए हैं, केयर फॉर और केयर अबाउट, हमें इनका डिफरेंस समझना है कि किस कॉन्टेक्स्ट में इनका यूज किया जाता है। देखिए, केयर फॉर का मतलब होता है टू लुक आफ्टर, केयर फॉर का मतलब होता है लुक आफ्टर। इस कॉन्टेक्स्ट में हमें इसका यूज करना है। ये वर्ड्स अक्सर मतलब हम अपने एवरीडे कम्युनिकेशन में, मैसेजेस में, लेटर्स में हमें इनका यूज़ करना होता है। कई बार हम कुछ पढ़ते हैं उसमें इनका यूज़ हो रहा था तो हमें समझना पड़ता है। कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की जो बच्चे तैयारी करते हैं, किसी एग्जाम की तैयारी करते हैं, तो उनमें भी इन वर्ड्स के यूजेज, इन फ्रेजेस के यूजेज आते ही रहते हैं। अगर हमें इनके सही करेक्ट यूजेज पता होते हैं तो हम अपने क्वेश्चंस को समझकर अच्छे तरीके से सही कर पाते हैं। तो एक तो ये ध्यान रखना है कि केयर फॉर का मतलब होता है टू लुक आफ्टर। ठीक, केयर अबाउट का मतलब क्या होता है? टू वैल्यू, किसी चीज को वैल्यू करना मतलब उसको इंपॉर्टेंट मानना, ठीक है, to value something. They don't care about money, they don't care about money का मतलब वो पैसे की चिंता नहीं करते, मतलब पैसा उनके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। वी केयर अबाउट क्वालिटी। तो केयर अबाउट समथिंग का मतलब to value something. We don't care about money, we care about quality. ठीक, केयर फॉर का मतलब होता है किसी की परवाह करना, उसकी चिंता करना, उसकी देखभाल करना, ठीक है। He doesn't care for his family, वो अपने परिवार की चिंता नहीं करता, परिवार की वो देखभाल नहीं करता। तो यहाँ पे केयर फॉर लिखा, यहाँ पे केयर अबाउट लिखा, और ये दोनों अलग अलग कॉन्टेक्स्ट हैं, दोनों अलग अलग मीनिंग्स हैं, हमें ध्यान रखना, ठीक है। अब देखो अपने क्वेश्चन पढ़ो, देखो क्वेश्चन में क्या लिखा, some criminals simply don't value और थिंक इट इंपॉर्टेंट, वो उसकी चिंता ही नहीं करते या फिर वो उसकी देखभाल नहीं करते। तो बीइंग कॉट कोई ऐसी चीज तो है नहीं कि जिसको देखभाल की जरूरत होगी, उसको लुक आफ्टर की जरूरत होगी। तो जो केयर ऑफ हमने यूज किया है ये तो गलत है ही है, या तो हम फॉर लिखें या अबाउट लिखें, तो फॉर और अबाउट का डिफरेंस हमने समझ ही लिया है। अब जब ये डिफरेंस हमें समझ में आ गया तो यहाँ पे ऑफ हटाइए और लिखिए about. Some criminal simply don't care about being caught, कि वो इस चीज़ की परवाह नहीं करते, ठीक है। They don't think, think it important, वो इसको इंपॉर्टेंट नहीं मानते, मतलब उनके लिए महत्व की बात नहीं कि पकड़े जाएंगे, पकड़े जाएंगे तो पकड़े जाएंगे, ठीक है, ऐसा। तो ये केयर फॉर केयर अबाउट का यूज आपको सीखना है। अगला देखो, you would better take care of not offending her. अब यहाँ पे आप देखोगे ना, हमने केयर को एज ए नाउन यूज किया, इससे पहले वाले एग्जाम्पल में जो वर्ब यूज किया था, यहाँ पे केयर वर्ड जो है ना बच्चे, ये वर्ब है। यहाँ पर आप देखेंगे तो केयर वर्ड जो है वो नाउन है, यहाँ पे टेक वर्ब है, ठीक। केयर का लेकर एक चीज समझेगा, they took care, एक minute, you should take care of this business.
ठीक है, you should take care not to, you should take care not to trigger the bomb. अब यहाँ पर ये जो केयर को हमने एज अ नाउन यूज किया, टेक केयर, इसका हमें डिफरेंस समझना है। आप देखोगे तो टेक केयर हमने यहाँ भी लिखा है, टेक केयर यहाँ भी लिखा है, डिफरेंस आ गया है। यहाँ पर टेक केयर के साथ में हमने ऑफ प्रेपोजिशन के साथ एक प्रेपोजिशनल फ्रेज लिखी है, यहाँ पर हमने एक इन्फिनिटिव फ्रेज लिखी है। ये हमें डिफरेंस समझना है कि टेक केयर के साथ में जब हम ऑफ प्रेपोजिशन के साथ एक प्रेपोजिशनल फ्रेज लिखते हैं, ठीक है, और जब हम इन्फिनिटिव फ्रेज लिखते हैं तो दोनों ही कॉन्टेक्स्ट में डिफरेंस क्या होते हैं, किस तरीके के डिफरेंसेस दोनों के कॉन्टेक्स्ट में होते हैं, ये हमें समझना है। तो देखिए मैं आपको बताता हूं, टेक केयर ऑफ का मतलब वही होता है जो केयर फॉर का होता है। केयर फॉर का भी मैंने मतलब आपको बताया कि केयर फॉर का मतलब होता है लुक आफ्टर, देखभाल करना, ठीक है। तो सबसे पहले हमें ये बात ध्यान रखनी है, टू टेक केयर ऑफ और care for, to care for, ये दोनों सिनोनिम होते हैं, इनका एक ही मतलब होता है लुक आफ्टर। तो ये जो हमने टेक केयर लिखा है ना, इसका मतलब है बच्चे look after. You should look after this business, मतलब आपको ये बिजनेस देखना चाहिए, इसकी संभाल करनी चाहिए, ठीक है। अच्छा, फिर टेक केयर के साथ में जब हम इन्फिनिटिव लिख देते हैं तो उसका मतलब क्या होता है, किसी को टेक केयर के साथ में इन्फिनिटिव यूज कर कर एड्रेस करें तो इसका मतलब होता है बी अलर्ट, बी कॉशियस, कि कुछ ऐसा नहीं कर देना जिससे कोई गड़बड़ हो जाए, कोई खतरा हो जाए। तो इसका मतलब होता है कि हम किसी को सावधान रहने के लिए कह रहे हैं कि बी केयरफुल। तो टेक केयर के साथ जब हम इन्फिनिटिव लिखते हैं तो टेक केयर का मतलब होता है बी केयरफुल, सावधान होना कि कुछ गड़बड़ ना हो जाए, कोई खतरनाक चीज है उसको संभालना। और टेक केयर ऑफ का मतलब होता है सिंपल देखभाल करना, जो केयर फॉर का मतलब होता है। You should take care not to trigger the bomb, you should be careful not to trigger the bomb, कि आपको केयरफुल रहना है कि बम को ट्रिगर मत कर देना, बम चालू हो जाए, ठीक है। You should take care of this business, आपको इस बिजनेस की देखभाल करनी है। ये जब डिफरेंस आपको समझ में आ जाए तो उस क्वेश्चन पे आ जाओ। देखो यहाँ क्या लिखा हुआ है, you would better take care of not offending. अब हम किसी से कह रहे हैं कि भाई आप इस बात का ध्यान रखना है कि कहीं उसको नाराज ना कर दो, तो हम यहाँ पे कोई देखभाल करने की या लुक आफ्टर वाला मीनिंग कन्वे करने की कोशिश नहीं कर रहे। यहाँ पर हम कह रहे हैं कि बी केयरफुल।
कि कुछ ऐसा मत करना कि वो नाराज हो जाए। तो जब हमें ये मीनिंग कन्वे करना हो ना तो टेक केयर के साथ में इन्फिनेटिव फ्रेज यूज किया करो। तो इसको लिखो, you would better take care not to offend her. Offending मिटाना पड़ेगा, एक मिनट। तो ये जो हमने लिखा है, you would better take care not to offend her, ये हमारा आंसर है। नेक्स्ट पेज, how wonderful it would be to be young and careless again. यहां पर एक वर्ड हमने यूज किया बच्चों, केयरलेस, ठीक है, केयरलेस और carefree, there are two adjectives. ये दोनों एडजेक्टिव्स हैं बच्चे, ये भी एडजेक्टिव है और ये भी एडजेक्टिव है। हमें इन दोनों एडजेक्टिव्स के डिफरेंस को समझना है जिससे कि हम जरूरत पड़ने पर इनका सही यूज कर पाए। देखिए, केयरलेस का मतलब होता है not paying proper attention. Careless वो पर्सन होता है जो प्रॉपर ध्यान नहीं करता किसी चीज का, ठीक है, लापरवाह हिंदी में कहते हैं, ठीक है, he is a careless person. Careful का ऑपोजिट वर्ड होता है, ठीक है। Careful is one who pays attention, close attention to things that he does और सेज। केयरफ्री का मतलब क्या होता है? नॉट हैविंग वरीज और प्रॉब्लम्स। केयरफ्री, केयरफ्री वो पर्सन हो गया जिसको किसी चीज की चिंता नहीं है, ठीक है, आजाद, ठीक है, केयर फ्री लाइफ। अ केयर फ्री लाइफ का मतलब जिसमें हमें किसी की चिंता नहीं करनी है, कोई चिंता करने की बात नहीं है, जैसे बच्चे होते हैं, केयर फ्री लाइफ होती है उनकी, ठीक है। तो केयरलेस और केयर फ्री, इन दोनों का हमें डिफरेंस समझना है। वहां देखो, how wonderful it would be to be young and careless again. कितना अच्छा रहे कि अगर हम फिर से यंग हो जाएं और फिर से केयर, केयर फ्री हो जाएं। केयर फ्री का मतलब ये काम धंधे की चिंता, परिवार की चिंता, राशन पानी की चिंता, ठीक है, ई एम आईज की चिंता, ये हमें ना करनी पड़े। तो जो यहाँ पे हमारा कॉन्टेक्स्ट है उसके लिए अप्रोप्रिएट टर्म जो है वो केयर फ्री है। Use carefree. How wonderful it would be to be young and carefree again. Next, I advise you to eat something now in case there won't be any food when we get there. हम किससे कह रहे हैं कि I advise you to eat something now, कि कुछ अभी खा लो। क्यों अभी खा लो? In case there won't be any food when we get there, कि कहीं ऐसा ना हो कि जब हम वहां पे पहुंचे तो हमें कोई, कोई चीज खाने को ही ना मिले। ठीक, ये क्वेश्चन का मैं आंसर बताऊंगा, लेकिन मैं चाहता हूं इससे पहले हम इसे डिस्कस कर लें एक बार, पहले इसे कर लेते हैं फिर उसे करेंगे। ठीक, यहाँ देखिए, let's wait for another five minutes just if he shows up. तो हमने यहाँ पर इफ प्रेपोजिशन का यूज किया, सॉरी कंजंक्शन का यूज किया।
इफ ये जो हमने वर्ड लिखा ना कंजंक्शन है। अब इस स्टेटमेंट का करेक्शन करने के लिए, इसको सही करने के लिए हमें दो वर्ड्स हैं उनका डिफरेंस समझने की जरूरत है। एक वर्ड है इफ और एक वर्ड है इन केस। ये दोनों सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है, सबको ध्यान रखना है कि जो दोनों वर्ड हमने लिखे हैं इफ और इन केस, ये दोनों ही सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस ऑफ कंडीशन है, ये दोनों सबऑर्डिनेट कंजंक्शंस हैं, ठीक है। क्या इनके यूज में डिफरेंस होता है उस पर थोड़ा हमें ध्यान देना है। If when something is done as a response, ऐसी कंडीशन जिसके रिस्पॉन्स में हम कुछ करते हैं वहां पे हमें इफ यूज करना है। व्हेन समथिंग, ये समथिंग लिखा हुआ ध्यान देना, is done as a precaution, जब हम किसी ऐसी कंडीशन को रेफर करें जहां पे कोई काम हमने एज अ प्रिकॉशन पहले से कर लिया किसी चीज के होने से, तो हम वहां पर इफ यूज करते हैं, ठीक। अब ये जो डिफरेंस है इसको हम प्रैक्टिकल एग्जांपल से समझ लेते हैं। I shall go there if he request me. I shall go there in case he helps me. एक काम करते हैं, ऊपर वाला भी ऐसे लिख देते हैं, he helps me, if he helps me. तो इन दोनों स्टेटमेंट्स को पढ़कर आप एक चीज तो समझ ही गए होंगे, हम्म, कि दोनों ही कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस हैं और दोनों में कंडीशन की बात हो रही है। अब आप देखेंगे कि हमने यहाँ पे मेन क्लॉज लिखी है आई शैल गो देयर, यहाँ भी हमने मेन क्लॉज लिखी है आई शैल गो देयर, यहाँ पर हमने सबऑर्डिनेट क्लॉज लिखी है इफ ही हेल्प्स मी और यहाँ पे लिखी in case he helps me. Difference केवल और केवल कंजंक्शन का है और ये बड़ा डिफरेंस है, ये बड़ा डिफरेंस है। हमें ये समझना है कि अगर हम इफ लिख रहे हैं, इन केस लिख रहे हैं, तो दोनों में कॉन्टेक्चुअल डिफरेंस क्या है। तो देखो, I shall go there if he helps me, तो इसका मतलब ही हेल्प मी फर्स्ट, कि वो मेरी पहले मदद करेगा तो मैं वहां जाऊंगा। आई शैल गो देयर, मैं वहां जाऊंगा इफ ही हेल्प्स मी, अगर उसने पहले मेरी मदद की तो। तो कहने का मतलब पहले मदद करेगा तब फिर बाद में ये काम ये करेगा।
अच्छा, दूसरी सिचुएशन क्या है? दूसरे में कह रहा है I shall go there, मैं वहाँ जाऊँगा, इन केस ही हेल्प्स मी, हो सकता है मेरी मदद कर दे। तो मैं कहीं जा रहा हूँ, पहले से नहीं कंफर्म है कि वो मदद करेगा कि नहीं जिसके पास मैं जा रहा हूँ, लेकिन हो सकता है कर दे अगर मैं जाऊँ तो, ठीक। तो यहाँ पर ये मीनिंग हो गया, ये डिफरेंस है। I shall go there, मैं वहाँ जाऊँगा, in case he helps me, हो सकता है मेरी मदद कर दे, ऐसा पॉसिबल है। तो एज अ प्रिकॉशन मैं पहले से वहाँ पर, अभी मुझे पता नहीं मदद करेगा नहीं करेगा, लेकिन हो सकता है कर दे, तो मैं इसलिए जा रहा हूँ in case. I shall go there if he helps me, अगर मदद करेगा तो जाऊँगा, मतलब पहले मदद करे बाद में मैं जाऊँगा। तो ये इफ और इन केस में ये डिफरेंस होता है। अगर कोई कंडीशन पहले हो गई उसके बाद में उसको रिस्पॉन्ड किया जा रहा है तो इफ, हम पहले एज ए प्रिकॉशन करके देखा जा रहा है जिससे कि बाद में कुछ हो जाए या ना हो जाए, तो इन केस। अब वो क्वेश्चन पढ़िए, let's wait for another five minutes, पाँच मिनट और इंतजार कर लेते हैं, हो सकता आ जाए, मतलब हमें कंफर्म नहीं कि वो आएगा, ऐसा नहीं कि अगर वो आ जाएगा दिख जाएगा तो हम उसका इंतजार करेंगे, तब तो इंतजार करने की जरूरत ही नहीं। अगर वो आ जाएगा तो फिर हम क्यों इंतजार करेंगे, फिर तो हम चले जाएँगे जहां हमें जाना है। हम इंतजार इसलिए कर रहे हैं कि हो सकता है वो आ जाए, कंफर्म नहीं है उसका आना, इंतजार हम पहले से करेंगे, आएगा नहीं आएगा वो बात की बात है। तो यहाँ पे इफ हटाइए, इन केस लिखे। तो ये इफ और इन केस का डिफरेंस है। इस क्वेश्चन पे आइए, यहाँ पर आप देखोगे जो हमने इन केस कंजंक्शन यूज किया वो एकदम सही यूज किया, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। इन केस हमारा कंजंक्शन है और ये सबॉर्डिनेटिंग कंजंक्शन होता है। सारे बच्चों को ये बात पता होगी पहले से कि जब हम कोई कॉम्प्लेक्स सेंटेंस लिखते हैं तो उसमें मेन क्लॉज में लिखा गया इवेंट भी अगर फ्यूचर का हो और सबॉर्डिनेटिंग क्लॉज का भी फ्यूचर का हो तो सबॉर्डिनेटिंग क्लॉज को प्रेजेंट टेंस में लिखा जाता है। तो इनकेस सबॉर्डिनेटिंग कंजंक्शन होता है, इसके साथ लिखिए कि क्लॉज सबॉर्डिनेट होती है। सबॉर्डिनेटिंग क्लॉज में अगर हमें फ्यूचर टेंस को रेफर करना हो प्रेजेंट टेंस लिखना चाहिए, मतलब किसी फ्यूचर इवेंट को रेफर करना हो तो प्रेजेंट टेंस का यूज करना चाहिए। आप ध्यान से देखो, ये जो वांट हमने लिखा है ना, ये फ्यूचर है, सबॉर्डिनेटिंग क्लॉज में फ्यूचर टेंस नहीं यूज होता, ठीक। ये जो वांट होता है ना, एक्चुअली में विल नॉट की शॉर्ट फॉर्म होता है। वांट जो है बच्चों, ये विल नॉट की शॉर्ट फॉर्म है। तो जिस तरीके से आप जानते हो कि हम इफ क्लॉज में फ्यूचर टेंस का यूज नहीं करते हैं क्योंकि वो सबॉर्डिनेटिंग क्लॉज होती है, तो उसी तरीके से हम इन केस के साथ भी फ्यूचर टेंस का यूज नहीं करते हैं। ये जो वांट भी है इसको हटाइए और लिखिए is not. I advise you to eat something now in case there is not any food when we get there. भाई अभी कुछ खा लो, कहीं ऐसा ना हो कि जब हम वहाँ पहुंचे तो खाना ही ना मिले। तो ऐसा कंफर्म नहीं है कि नहीं मिलेगा, लेकिन हो सकता है ना मिले, तो अपना पहले से ही खा के यहाँ से चलो। तो जिस तरीके से हम इफ क्लॉज में फ्यूचर टेंस अवॉइड करते हैं, उसी तरीके से इन केस वाली क्लॉज में भी फ्यूचर टेंस को अवॉइड करें, क्योंकि ये भी सबॉर्डिनेटिंग क्लॉज ही होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, I prefer to pay by cash. I prefer to pay by cash. कोई पर्सन है वो ये बता रहा है कि भाई मैं कैश में पे करना पसंद करता हूँ। देखिए Pay by credit card, pay by debit card, pay by cheque etcetera. तो ये सब सही है, लेकिन पे इन कैश और पे कैश, तो हमें ध्यान देना है कि अगर हम debit card, credit card, cheque से पेमेंट करते हैं तो उसके लिए तो हम प्रेपोजिशन बाई यूज ही करते हैं, लेकिन अगर कोई पर्सन कैश पेमेंट करे तो, तो फिर या तो कैश को आप डायरेक्ट ऑब्जेक्ट बना दीजिए वर्ब पे का, या फिर इन प्रेपोजिशन का यूज कीजिए उनको रिलेट करने के लिए। तो कैश पेमेंट्स के लिए इनका यूज करें। ये जो हमने लिखा है I prefer to pay by cash, तो या तो बाई की जगह आप इन लिख दीजिए या बाई को हटा दीजिए, या तो ऐसे लिख दीजिए I prefer to pay cash, या लिख दो I prefer to pay in cash. ठीक है, next, new job opportunities will never catch up the rapid growth in population. जैसे हमने कहा कि जो नई जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं वो कभी भी रैपिड ग्रोथ इन पॉपुलेशन, जो जनसंख्या में तेज वृद्धि हो रही है, उसकी बराबरी नहीं कर पाएँगी। मतलब जिस मतलब इस तरीके से पॉपुलेशन बढ़ रही है उस तरीके से न्यू जॉब अपॉर्चुनिटीज नहीं बढ़ रही हैं। ठीक है, नौकरियाँ उतनी नहीं बढ़ रही हैं जितनी जनसंख्या बढ़ रही है। तो हम यहाँ पे कह रहे हैं कि नौकरियाँ जो हैं वो कभी भी बढ़ती हुई जनसंख्या की बराबरी नहीं कर पाएँगी। They would never be able to draw level, कि वो कभी भी बराबरी नहीं कर पाएँगे। तो इंग्लिश में इसके लिए फ्रेज जो होती है बच्चे वो ये होती है catch up with, catch up with something. इसका मतलब होता है to draw level with something, किसी चीज की बराबरी करना। अब सेंटेंस देखेंगे तो आप समझ जाएँगे क्या गड़बड़ है। यहां पर हमने कैच अप तो लिखा, विद इज मिसिंग, तो इसको लिखो catch up with. New job opportunities will never catch up with the rapid growth in population. यहाँ पर एक मैं एग्जांपल आपको और समझाना चाहता हूँ, एक और कॉमन मिस्टेक होती है, अक्सर लोगों से हो जाती है, ठीक है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट होती है और एवरीडे कम्युनिकेशन में, एवरीडे यूजेज ऑफ इंग्लिश के लिए भी वो जरूरी होती है। हमने एक एग्जाम्पल लिखा, we can not cope up with this much work now. हमने कहा भाई हम इतना ज़्यादा ये काम तो नहीं कर सकते। तो कोप अप विद भी एक फ्रेज होती है और लगभग इसका मतलब वही होता है जो कैच अप विद का होता है। यहाँ पे ऐसे लिख देते हैं, catch up with something, cope up with something. तो कैच अप विद या कैच अप ऑन एक होता है, उसका मतलब ये होता है कि जैसे हम पीछे छूट गए, हमें कोई काम करना था और हम पीछे छूट गए, अब उसको बराबरी पे लाना, जो हमें पहले कर लेना चाहिए था जो नहीं किया हमने, उसको अब पूरा करना, तो उसको कैच अप ऑन या कैच अप विद कहते हैं। वही मतलब कोप विद का भी होता है। इसको आप ऐसा समझ सकते हैं कि मान लीजिए हम्म, कोई बच्चा है स्कूल जाने वाला, उसने किसी कारण से एक हफ्ते की छुट्टी कर ली या उसको छुट्टी करनी पड़ गई। अब जब स्कूल वापस आएगा तो बाकी जो उसके क्लासमेट्स हैं उनका काम उसके मुकाबले अपडेटेड होगा और वो पीछे होगा क्योंकि उसने एक वीक की ऑफ लिया है। तो अब उसको he will have to catch up on, he will have to catch up on with his classmates. अब उसको कैच अप ऑन करना पड़ेगा, कैच अप करना पड़ेगा। कैच अप का मतलब जो काम उसको पहले करना था वो नहीं कर पाया, अब उसको वो करना पड़ेगा पूरा बराबर आने के लिए। तो इस कॉन्टेक्स्ट में भी हम कैच अप विद और कैच अप ऑन दोनों का यूज करते हैं। यहीं पर ये जो कैच अप विद और कैच अप ऑन फ्रेज है ये सिनोनिम हो जाती है कोप विद की। अब गड़बड़ क्या होता है, चूंकि ये दोनों फ्रेजेस यहाँ पर सिमिलर मीनिंग कन्वे करती हैं, दोनों में बोलने में बोलने में भी थोड़ी सी सेम लगती हैं, तो ये जो अब हम यहाँ कैच के साथ लिखते हैं वो यहाँ आपके साथ लिख बैठते हैं, जो कि यहाँ पे ये गलत होता है। ये फ्रेज केवल कोप विद होती है, ये कैच अप विद होती है। अब ये बात हमें ध्यान रखनी है और ये एक बहुत कॉमन मिस्टेक है जो एवरीडे यूजेस ऑफ English हैं, जो हम आम बोलचाल की भाषा में अपना लिखने पढ़ने में यूज करते हैं English, उसमें भी और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है यूज लैंग्वेज का, काफ़ी कॉमन मिस्टेक है, तो हमें इसका ध्यान रखना है। Catch up with, cope with, not cope up with. तो ये जो हमने लिखा है ना, we can not cope up with this much work now, कि अब तो हमसे इतना काम नहीं पूरा हो पाएगा, तो ये आप हटा दीजिए। It is only cope with, it is not catch up with. तो ये भी हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखिए, the cause why I want to change my job is as follows. कोई पर्सन कह रहा है कि भाई जिस कारण से मैं अपनी नौकरी बदलना चाहता हूं वो ये रहा। There are two nouns dear learners, one is cause and one is reason. One is cause and one is reason, and these are confusing nouns. The use of these nouns often confuse learners and we mistake them. तो हमें इनका डिफरेंस समझना है। दोनों नाउन है, कॉज भी नाउन है यहाँ पर और रीजन भी नाउन आ जाए। Cause is what makes something happen, what makes something happen. Reason is what explains or justifies something, something. ठीक है, तो अगर हमने कोई काम किया तो क्यों किया, उसका एक्सप्लेनेशन, उसका जस्टिफिकेशन जब हम देते हैं तो वो जो जस्टिफिकेशन एक्सप्लेनेशन होता है वो रीजन होता है। ठीक है, लेकिन अगर कोई काम हुआ तो उसके पीछे क्या फैक्टर्स रहे जिनकी वजह से ऐसा हुआ, ये बताने के लिए हम रीजन कॉज का यूज करते हैं। एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। जैसे हमने लिखा the poor design was the cause of the collapse. ठीक है, दूसरा the reason of his absence, his being absent is the match. अब जैसे हमने दो सेंटेंस लिखे, the poor design is the cause of the collapse. मान लीजिए कोई बिल्डिंग है या कोई पुल है, वो कोलैप्स कर गया, गिर गया, तो अब हमें जानना भी गिरा क्यों। ऐसा तो नहीं उसको किसी ने गिराया होगा, लेकिन वो गिर गया तो क्यों गिर गया, उसके पीछे क्या कारण है, क्या फैक्टर है। तो फैक्टर है पुअर डिजाइनिंग, कि ब्रिज का या बिल्डिंग का डिजाइन ही अच्छा नहीं था, पुअर डिजाइन था, जिस वजह से वो गिर गया building. The reason of his being absent, उसके एब्सेंट होने के पीछे रीजन क्या है, भाई क्यों नहीं आया कोई पर्सन, मान लो एब्सेंट कर गया तो क्यों एब्सेंट कर गया, क्यों नहीं आया, तो रीजन है मैच, मैच देखने गया है, मैच खेलने गया, वो हमें नहीं पता, बट मैच है। तो यहाँ पर हम जस्टिफाई कर रहे हैं कि कोई पर्सन क्यों नहीं आया भाई, नहीं आने के पीछे कारण क्या। मैच ने उसको एब्सेंट नहीं किया, पुअर डिजाइनिंग ने कोलैप्स किया है बिल्डिंग को, लेकिन मैच ने उसे एब्सेंट नहीं किया, एब्सेंट वो अपनी मर्जी से हुआ, लेकिन अब उसका जस्टिफिकेशन क्या है, क्यों हुआ, ठीक है, तो वो एक्सप्लेनेशन है मैच की, मैच की वजह से हुआ। तो इस बात को हमें ध्यान रखना है कि अगर कोई काम अपने आप होता है, अगर कोई काम अपने आप होता है हैपनिंग, तो उसमें कॉज ही होगा, उसमें कोई रीजन नहीं होगा। लेकिन अगर कोई काम कोई पर्सन करता है, ठीक है, तो जब वो उस काम को करता है तो उसके पीछे कोई ना कोई उसका एक्सप्लेनेशन, जस्टिफिकेशन होता ही होता है, तो उसमें रीजन होता है। कहने का मतलब डूइंग्स जो होती हैं उनमें होता है रीजन, हैपनिंग्स में होता है कॉज। ऐसे समझिए, जैसे ट्रैफिक जाम है, किसी रोड पे ट्रैफिक जाम लग गया, तो इसके पीछे कोई रीजन नहीं होगा, इसके पीछे कॉज होगा। ट्रैफिक लाइट्स होती हैं रोड पर, तो उनके पीछे रीजन होता है, उनके पीछे कॉज नहीं होता। ट्रैफिक लाइट्स जो रोड पर होती हैं उनके पीछे रीजन होता है कि ट्रैफिक स्मूथ रहे, ठीक है, एक्सीडेंट्स ना हो, जैम ना लगे बेमतलब के, तो इसके लिए ट्रैफिक लाइट्स होती हैं। तो traffic lights have reason, for some reason they are there. Traffic jam doesn't have any reason, it has just cause, उसके पीछे कॉज होता है। Earthquakes have, earthquakes have cause. Earthquakes का कोई रीजन नहीं होता कि अर्थक्वेक इसलिए आया है कि लोग डर जाएँ, लोगों के घर मकान टूट जाएँ, नुकसान हो जाए, इसलिए नहीं, उसके पीछे कोई रीजन नहीं है, बट कारण है, मूवमेंट ऑफ टेक्टोनिक प्लेट्स, तो वो कॉज है। सेलिब्रेशंस या जैसे parties, people have parties, they celebrate there, they have some reason, reason is celebration, merriment. तो जब हम कोई काम करते हैं तो उसके पीछे कोई ना कोई रीजन होता है, जस्टिफिकेशन होता है। लेकिन अगर कुछ अपने आप होता है तो उसके पीछे कोई कॉज होता है, ये हमें ध्यान रखना है। अब अपने क्वेश्चन पढ़ो। The cause why I want to change my job is as follows. अब ये जॉब अपने आप बदलना चाह रहा है, इसकी जॉब अपने आप तो नहीं बदली, अपने आप बदलना चाह रहा है, तो अगर अपने आप बदलना चाह रहा है तो उसके पीछे कोई एक्सप्लेनेशन भी होगा, इसके पास जस्टिफिकेशन भी होगा कि भाई जॉब को क्यों बदलना चाह रहा है। वर्क प्लेस घर से बहुत दूर है, आने जाने में टाइम ज़्यादा लग जाता है, यहाँ पर फर्दर ग्रोथ की फ्यूचर में मतलब प्रोग्रेस की चांसेस कम है, इसलिए बदलना चाह रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे मन नहीं लगता, जॉब प्रोफाइल पसंद नहीं है, इसलिए बदलना चाह रहा हूँ। तो उसका अपना कोई ना कोई जस्टिफिकेशन होगा, कोई ना कोई लॉजिक होगा ऐसा करने का। तो जो भी जस्टिफिकेशन या लॉजिक होगा वो रीजन है। तो यहाँ पे लिखिए रीजन।
ठीक है, तो आपका ये लेक्चर भी कंप्लीट हुआ। खूब अच्छे से पढ़िए, डिटेल्ड नोट्स बनाइए, जो आप यहाँ पर पढ़ते हैं सीखते हैं उनके बढ़िया से नोट्स बनाइए। काफ़ी चीज़ें ऐसी होती हैं जो बोली जाती हैं, लिखी नहीं जाती पीडीएफ में, हालांकि पीडीएफ आपको मिली जाती हैं। तो इन पीडीएफ्स की मदद से अपना डिटेल्ड नोट्स बनाइए, ये नहीं केवल पीडीएफ इकट्ठे करके जमा करके बैठे रहें। तो अपना एक रजिस्टर पे, ऐसा मैं मान के चल रहा हूँ आप सभी बनाते ही होंगे, एक रजिस्टर लीजिए अपना, उस पर लिखिए ASEC-1K BATCH, और उस पर चैप्टर वाइज लेक्चर वाइज अपने नोट्स खुद के बनाइए। उनमें कोई कंफ्यूजन आएगा, कोई डाउट्स आएगा तो WhatsApp पर मुझसे शेयर कीजिए, हाँ उनको हम डिस्कस करेंगे। लाइव लेक्चर्स रख देंगे डाउट्स के लिए, उनमें हम आपके डाउट्स का डिस्कशन करेंगे। कुल मिला के जब हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं तो खूब अपना पूरा फोकस, पूरा अटेंशन के साथ में पढ़िए, मेहनत के साथ में पढ़िए, जिससे कि हमें मैक्सिमम बेनिफिट इन क्लासेस का हो। ठीक है, तो पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। Keep enjoying learning English. Thank you, bye bye.